जय माता दी मित्रों, हमारे YouTube चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपको hanuman chalisa की सिद्धि कैसे करनी है इसके विषय में जानकारी दूंगा। देखिए मित्रों, hanuman chalisa की सिद्धि एक दिन में भी की जाती है, ग्यारह दिनों में भी की जाती है, इक्कीस दिनों में भी की जाती है और इकतालीस दिनों में भी की जाती है। कितने दिनों में hanuman chalisa को सिद्ध करना है यह सब कुछ आपके ऊपर निर्भर करता है और उस समय के ऊपर निर्भर करता है कि किस समय पर आप हनुमान जी की सिद्धि कर रहे हैं या फिर hanuman chalisa को सिद्ध कर रहे हैं। कुछ पर्व, कुछ त्यौहार ऐसे होते हैं जिन पर अगर सिद्धि की जाए तो एक दिन में ही प्राप्त हो जाती है, जैसे कि होली का पर्व, दीपावली का पर्व, ग्रहण काल, नवरात्रि, दशहरा, महाशिवरात्रि, हनुमान जयंती, भैरवाष्टमी, योगिनी एकादशी और पूर्णमासी, अमावस्या। अगर ऐसी तिथियों में सिद्धि की जाती है तो एक दिन में ही सिद्धि प्राप्त हो जाती, चाहे वो किसी मंत्र की सिद्धि की जाए, चाहे किसी स्तोत्र की, चाहे किसी चालीसा की। आज मैं आपको hanuman chalisa की सिद्धि के बारे में बताऊंगा। hanuman chalisa की सिद्धि अगर आप एक दिन में करना चाहते हैं तो या तो आप इसको दीपावली की रात्रि काल में सिद्ध करेंगे, या फिर आप इसको होली की रात्रि काल में सिद्ध करेंगे, या फिर आप इसको ग्रहण काल में सिद्ध करेंगे, या फिर आप इसको हनुमान जयंती पर सिद्ध कर सकते हैं। इन तिथियों में hanuman chalisa एक दिन में सिद्ध हो जाती है, या फिर महाशिवरात्रि, ठीक है। इसके अलावा कोई भी ऐसा दिन नहीं है कि जिसमें आप hanuman chalisa को एक दिन में सिद्ध कर पाएँ, ठीक है। इसके अलावा अगर आप इन दिनों में hanuman chalisa को सिद्ध नहीं कर पाते हैं तो आप अन्य दिनों में भी hanuman chalisa को सिद्ध कर सकते हो, जैसे कि ग्यारह दिनों का अनुष्ठान आप कर सकते हो, इक्कीस दिनों का कर सकते हो, इकतालीस दिनों का कर सकते हो। hanuman chalisa की सिद्धि अगर आप अन्य दिनों में करना चाहते हो तो इसके लिए आपको शुक्ल पक्ष का मंगलवार या फिर शनिवार का चुनाव करना पड़ करना पड़ेगा। शुक्ल पक्ष यानी कि अमावस्या के बाद, अमावस्या के बाद के जो दिन स्टार्ट होते हैं वो शुक्ल पक्ष कहलाता है, और उसमें जो पहला मंगलवार पड़ता है या फिर पहला शनिवार पड़ता है उस पे से आप hanuman chalisa की साधना शुरू कर सकते हो। hanuman chalisa की सिद्धि कैसे करनी है, सामान्य तरीके से हो जाएगी, इसमें कोई विशेष कर्मकांड करने की आवश्यकता आपको नहीं है। सामान्य रूप से मतलब कि पंचोपचार से। पंचोपचार से कैसे करना है, हनुमान जी को आपको जल अर्पित करना है, हनुमान जी को तिलक लगाना है, हनुमान जी को भोग प्रसाद अर्पित करना है, हनुमान जी के लिए देसी घी का दीपक जलाना है, धूप बत्ती जलानी है, और उसके बाद में सबसे पहले भगवान गणेश को प्रणाम करना है। भगवान गणेश को प्रणाम करने के लिए आप गणेश चालीसा का पाठ कर सकते हो। इसके अलावा भगवान गणेश का मंत्र है ओम श्री गणेशाय नमः, ओम श्री गणेशाय नमः।
इस मंत्र का आप जाप कर सकते हो एक माला, या फिर ओम गम गणपतये नमः, ओम गम गणपतये नमः, इस मंत्र का भी आप जप कर सकते हो। कहने का आशय ये है कि सर्वप्रथम भगवान गणेश की पूजा करी जाती है, गणेश जी को प्रणाम किया जाता है। उसके बाद में आपको पूजा करनी है भगवान श्री राम की। हनुमान जी की सिद्धि प्राप्त करने के लिए भगवान श्री राम का नाम अवश्य हनुमान जी को सुनाना चाहिए ताकि उनकी सिद्धि जल्दी प्राप्त हो जाए, क्योंकि हनुमान जी भगवान श्री राम के नाम से अति प्रसन्न होते हैं और तत्काल सिद्धि प्रदान कर देते हैं। तो उसके बाद में हनुमान भगवान श्री राम की पूजा आपको करनी है, राम नाम का जप करना है, जय श्री राम जय श्री राम भी आप बोल सकते हो, या फिर ओम राम रामाय नमः ये मंत्र है, इस मंत्र का, इस मंत्र की भी आप एक माला कर सकते हो। तुलसी की माला से कर सकते हो, चंदन की माला से कर सकते हो, रुद्राक्ष की माला से भी कर सकते हो। जो भी माला आपके पास अवेलेबल हो उस माला से आप एक माला गणेश जी के मंत्र की कर लेना, एक माला राम जी के मंत्र की कर लेना। नहीं तो आप सामान्य रूप से गणेश जी का पूजन करो, गणेश जी को मन ही मन में प्रणाम करो, भगवान श्री राम को मन ही मन में प्रणाम करो और उसके बाद में आप hanuman chalisa की सिद्धि शुरू कर सकते हो। हनुमान जी को सबसे पहले प्रणाम करना है आपको। अतुलित बल धामम हेम शैलाभ देहम दनुजवन कृशानुम ज्ञानी नाम अग्रगण्यम सकल गुण निधानम वानराणाम धीशम रघुपति प्रिय भक्तम वात जातम नमामि। ये श्लोक है, आप ये श्लोक बोल सकते हो अगर आपको आता है, नहीं आता तो भी कोई दिक्कत नहीं है, सीधा सीधा hanuman chalisa आपको उठानी है। उसके बाद में श्री गुरु चरण सरोज रज निज मनु मुकुर सुधारी बरनउ रघुबर बिमल जसु जोदायकु फलचारी बुद्धिहीन तनु जानिके सुमिरो पवन कुमार बल बुद्धि विद्या देहु मोहि हरहु कलेस विकार। इस प्रकार से आपको hanuman chalisa शुरू कर देनी है। आप ओम लगा करके भी hanuman chalisa का पाठ कर सकते हो और बिना ओम लगाए भी hanuman chalisa का पाठ कर सकते हो। hanuman chalisa के पूरे के पूरे सौ पाठ आपको करने हैं। सौ पाठ करने पे hanuman chalisa सिद्ध हो जाती है। आप सौ पाठ भी कर सकते हो और आप एक सौ आठ पाठ भी कर सकते हो। एक सौ आठ की एक पुनरावृत्ति होती है, अगर आप एक सौ आठ कर लेंगे तो अति उत्तम, नहीं तो सौ पाठ पे भी hanuman chalisa सिद्ध हो जाती है। जब आप hanuman chalisa को सिद्ध कर लोगे तो उसके बाद नियमित रूप से एक पाठ आपको रोज करना है ताकि hanuman chalisa की सिद्धि बरकरार रहे, बनी रहे।
hanuman chalisa अगर आप सिद्ध कर लेते हो तो इसके अनेक लाभ हैं, ठीक है। सिद्धि एक, लाभ अनेक। hanuman chalisa को अगर आप सिद्ध कर लेते तो आपके जीवन में भूत प्रेत बाधा कभी नहीं होगी। hanuman chalisa का नियमित पाठ करने से आपके शत्रु आपके ऊपर हावी नहीं हो पाएंगे। आपको, आप कहीं भी जा रहे होगे, कहीं पे भी आप जाओगे तो आपको हर कार्य में सफलता प्राप्त होगी। हनुमान जी की शक्ति अद्भुत है, अपार है, आप सभी लोग जानते ही हैं हनुमान जी के विषय में। और जब आप इस चालीसा को सिद्ध कर लोगे तो आप कहीं पर भी इस चालीसा का पाठ कर दोगे तो उस स्थान पर जितने भी भूत प्रेत नेगेटिव शक्ति होगी वो तुरंत के तुरंत उस स्थान को छोड़ करके चली जाएगी जिस स्थान पर आप अपने मुख से hanuman chalisa का उच्चारण कर दोगे। hanuman chalisa में बहुत ही ज़बरदस्त शक्ति होती है। अगर आप इसको सिद्ध कर लेते हैं तो इस पाठ से आपके सारे काम बनेंगे, ठीक है। कोई एक विशेष काम नहीं, आपके सारे काम बनेंगे, हर कार्य में आपको सफलता मिलेगी, आपकी सुरक्षा होगी, आपकी प्रोटेक्शन होगी, आपको भूत प्रेत बाधा कभी नहीं होगी। अगर किसी व्यक्ति के ऊपर भूत प्रेत बाधा है भी और आप hanuman chalisa का पाठ करके उसको फूंक मार दोगे ना, तो उसके ऊपर जितनी भी नेगेटिव एनर्जी होगी सारी की सारी नष्ट हो जाएगी। hanuman chalisa का पाठ करके आप किसी व्यक्ति के अगर आज्ञा चक्र पे यहाँ पर आप इस तरीके से अंगूठा लगा करके अगर आप hanuman chalisa का पाठ कर दोगे तो उसके चक्र जागृत होने लगेंगे, उसके, उसका मूलाधार चक्र जागृत हो जाएगा, उसका स्वाधिष्ठान चक्र जागृत हो जाएगा, उसकी कुंडलिनी शक्ति जागृत होने लगेगी। इतनी शक्ति शक्ति है hanuman chalisa के अंदर, इतनी ज़्यादा शक्ति है कि मैं अपने मुंह से बयान नहीं कर सकता कि कितनी शक्ति इसके अंदर है। तो आप hanuman chalisa को जब सिद्ध करेंगे तभी आपको इसका अनुभव होगा। और विश्वास मानिए, आप इसको सिद्ध करके देखिए, आपके जीवन में ऐसे ऐसे चमत्कार घटित होंगे कि आप खुद भी हैरानी में पड़ जाओगे कि क्या ऐसा भी हो सकता है। तो आप hanuman chalisa को सिद्ध करिए। एक दिन का विधान करना है तो एक दिन का करिए, अगर 11 दिन का करना है तो 11 दिन का करिए, 21 का करना है तो 21 का करिए। एक दिन में भी आपको 100 पाठ या 108 पाठ करने पड़ेंगे। 11 दिन का अगर विधान करते हो तो उसमें भी आपको रोज़ 100 पाठ या 108 पाठ करने पड़ेंगे। 21 दिन का करोगे, लेकिन 11 दिन और 21 दिन वाले विधान में क्या फ़र्क है कि अगर आप 21 दिन का विधान करते हो तो उसमें आपको और भी ज़्यादा शक्ति और भी ज़्यादा सिद्धि मिलेगी, ठीक है। अगर आप 41 दिन वाला करते हो तो उसमें 41 दिन के हिसाब से आपको शक्ति और सिद्धि प्राप्त होगी। लेकिन अगर ये एक दिन वाला कर लेते तो ये एक दिन वाला विधान ही आपका 41 दिन के बराबर होगा, क्योंकि होली और दीपावली ये समय ही ऐसा है, ये नक्षत्र ही ऐसा है, ये ग्रह, ग्रहों का हेरफेर ही ऐसा है, ये ब्रह्मांड की शक्तियों का ऐसा समय है जिसमें जिस शक्ति का आवाहन किया जाता है वो शक्ति तत्काल सिद्ध हो जाती है। शक्तियाँ अपनी चरम सीमा पर होती हैं, ब्रह्मांड की शक्तियाँ अपनी विस्फो अपने विस्फोटक रूप में होती हैं। तो ऐसे में अगर आप किसी भी चीज़ को सिद्ध करोगे, किसी मंत्र को, किसी चालीसा को या फिर किसी स्तोत्र को, तो वो तुरंत सिद्ध होता है। ठीक है मित्रों, और पंचोपचार से पूजा करनी है, सिर्फ आपको ज़्यादा कर्मकांड करने की आवश्यकता नहीं है। नॉर्मल जैसे सामान्य पूजन किया जाता है किसी भी देवी का या किसी भी देवता का, <clears throat> उसी प्रकार से आपको इसमें हनुमान जी की पूजा करनी है। तो आशा करता हूँ मित्रों, जो जानकारी मैंने आपको दी आपको समझ में आई होगी, आपको अच्छी लगी होगी। अगर मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं जो भी वीडियो डालूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय माता रानी की।